आप देख रहे हैं मेरा चैनल म्यूजिक शुकान तो पहली बार आपके लिए मैं लाया हूँ पियानो के ट्यूटोरियल जहाँ पर एक के बाद एक मैं वीडियो आफलोर करते रहूंगा और पियानो के बेसिक्स क्या है और उसको बजाया कैसे जाता है एकसेटर एकसेटर टॉपिक के ओपर मैं बात करूँगा जो भी कुछ मुझे आता है वो आपके साथ शेयर करूँगा तो आई होप जो जो वीडियो मैं अपलोड करूँगा वो आपको अच्छा लगेगा तो अगर अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए मे यह एक USB कीबोर्ड है जिसको मैंने मेरा कंप्यूटर पर कनेक्ट किया है तो पहले लेसन में मैं आपको बताऊंगा कि इसका जो की का जो ऑर्गनाइजिशन वो कैसा है तो आप देख सकते हैं तो पहला जो वाइट की है पहला जो वाइट की है इसको इस नोट के नामे सी त मे टिराओ लार ऱकिरे सीडी इसके बाद एफ जी एबी टिरसे आजाते हैं सी डी ये घी ए भी सी डी शीय अीए तो ऐसी चेलता है तोय कि यह इन्द सुआजरक की अब देख सकते हैं इतना सारा ब्लेंक ऐस भी D, यह होगा sharp D के बाद होगा D sharp और यह क्या होगा E और E और A के बीच में आप देख सकते हैं कोई भी black की educación नहीं है, तो इसके मतलब क्या होगा E का कोई sharp नहीं है E के बाद होगा E A का sharp यह है G यहाँ पर है तो यह है G sharp यह है A तो यह होगा A sharp उसके बाद होगा B B और C के बीच फिर से देखिए कोई भी black की नहीं है इसका मतलब क्या है? B का भी कोई sharp नहीं है तो फिर से यहाँ पर repeat होता है C क्योंकि आप देख सकते हैं दो जो black की है उसका जो पहला वाला की है यहाँ पर भी देखिए सेम, पैटर्न पुरा सेम है तो यह सी यहाँ पर repeat होता है यह सी यहाँ पर भी repeat होता है तो यहाँ पर ऐसे ही चलता रहेगा मैं repeat करता हूँ आपके लिए यह जो total जो आप white की देख सकते हैं यहाँ पर आपको sharp note नहीं मिलेगा और यहाँ पर जो total black की आपको आप देख सकते हैं यहाँ पर है सभी sharp note C sharp, D sharp, यह वाला F sharp, G sharp, A sharp फिर से आजाएगा C sharp, D sharp, यह वाला F sharp, क्योंकि E का कोई sharp नहीं है तो आपको यह ध्यान रखना है और यहाँ पर जो जितना सारा white की आपको मिलेगा वो सभी है simple alphabet कीता है तो यहाँ पर का C, D, E, F, G, A, B C, D, E, F, G, A, B C, D, E, F, G, A, B, C, D, E तो ऐसे ही चलता जाएगा मैं आपको एक बार एक चीज दिखाता हूँ तो मैं आपके लिए copy लाया हूँ जहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा मैंने आपको बताएगे यह C का यहाँ पर repeat होता है तो मतलब total जो notes है कितना 12 notes है जो 13 पर जब जाएगा तब repeat होगा तो आपको actually यह notes ऐसे नहीं चलता है यह notes चलता है round की तरह round तो मैं आपको दिखाऊंगा round की तरह कैसे जलता है मानलीजी यहाँ पर C है जो clock का जो 12 hours है उसी pattern से मैं आपके लिए लिखूंगा इसके बाद होगा C sharp D आपर होगा D sharp आपर होगा E E का कोई sharp नहीं होता है इसलिए होगा F Ape के बाद होगा Ape sharp उसके बाद होगा G G sharp यहाँ पर होगा A यहाँ पर होगा A sharp B और C तो आप देख सकते है C यह वाला white की है यहाँ पर भी white की है white की है यह वाला भी white की है यह white की है यह white यह भी white और जो बाकी सारा है, वह है ब्लैक की तो टोटल White की कितना हुआ? एक दो तीन चार पांच छे साथ और ब्लैक की हुआ कितना? एक दो और भहा तीन चार पांच तो टोटल कितना है? अपका वारे नोर्स तो music, अब जितना सारा music आप सुनते हैं सबी ये जो बारा नोट से इसके अंदर ही छुपा है तो I hope ये जानकरी आपको आपके लिए फाइदा मन्द होगा So मैं चाहता हूँ कि पहले लेसन में जो भी कुछ मैंने अभी आपको बताए वो आप सोचिए और उसके बाद मैं लाओंगा आपके लिए दूसरा ट्यूटोरियल जहां पर और भी कुछ एडवांस चीजों के उपर मैं बात करूंगा जो तक के लिए आप खुश रहिए सीखते जाएं और दिखते रहें मेरे चैनल म्यूजिक शुकानतो थांक यू